Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Class 4 की English book unit 4 why. आपका chapter है why. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों, पढ़ना स्टार्ट करते हैं why, जो कि एक पोम है। तो आप लोग इसे सुनिए और समझने की कोशिश कीजिए। तो इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है। I know a curious little boy. मैं एक क्यूरियस लिटिल बॉय को जानता हूँ, यानी कि मैं एक छोटे से जिज्ञासु लड़के को जानता हूँ। क्यूरियस का मीन्स होता है, क्यूरियस मीन्स होता है जिज्ञासु, जानने की इच्छा। Who is always asking why, वो हमेशा पूछता रहता है why, क्यों। Why this, why that, why then, why now, why not, why by the by. क्यों, यह क्यों, वह क्यों, तब क्यों, अब क्यों, क्यों नहीं, क्यों के द्वारा ही वो सब पूछना चाहता है, जानना चाहता है। He wants to know why wood should swim. वह जानना चाहता है कि लकड़ी पानी में क्यों तैरती है। Why lead and marble sink, और Marble, सीसे और संगमरमर क्यों डूब जाते हैं। Why sun should shine and wind should blow, सूरज क्यों चमकता है और हवा क्यों बहती है। And why we eat and drink, और हम लोग क्यों खाते हैं और क्यों पीते हैं। He wants to know what makes the cloud, वो जानना चाहता है कि बादलों को कौन बनाता है। And why they cross the sky, और वो आसमान को क्रॉस क्यों करते हैं, यानी कि बादल जो है वो आसमान को क्रॉस क्यों करते हैं। Why sinks the sun behind the hills, और सूरज पहाड़ियों के पीछे क्यों डूब जाते हैं। And why the flowers die, और फ्लावर्स क्यों मर जाते हैं। Some of these whys are not too hard, इनमें से कुछ वाइज क्यों, इनमें से कुछ क्यों ऐसे हैं जो कि हार्ड नहीं हैं। To answer if you will try, इनमें से अगर आप कुछ का आंसर देने की अगर कोशिश करेंगे तो वो आपको हार्ड नहीं लगेंगे। Others no one ever ever yet has found the reason why, अभी तक में किसी ने पता नहीं लगा पाया है इसका रीज़न का, क्यों का रीज़न का किसी ने पता नहीं लगा पाया है।
तो ये आपका chapter poem complete हो चुका है। तो चलिए मैं आपको एक बार summary समझा देती हूँ इसका। तो इसमें देखिए, इसमें बातें हो रही है एक छोटे से लड़के के बारे में। तो वो छोटा सा जो लड़का है वो बहुत ही जिज्ञासु रहता है, उसे जानने की बहुत ज़्यादा इच्छा होती है और वो हमेशा क्यों के बारे में ही पूछता रहता है। यह क्यों, वह क्यों, तब क्यों, जब क्यों, अब क्यों, क्यों नहीं, क्यों के द्वारा ही वो सब चीज़ पूछता रहता है। वो जानना चाहता है, उसे जानने की इच्छा होती है कि आखिर लकड़ी जो है वो पानी में क्यों तैरती है और शीशे और संगमरमर ये पानी में क्यों डूब जाते हैं, क्यों सूर्य जो है, सूरज वो क्यों चमकता है, हवा क्यों बहती है, हम लोग खाना क्यों खाते हैं, पानी क्यों पीते हैं, और बादल जो है, बादलों को कौन बनाता है, और बादल जो है आसमान को क्रॉस कैसे कर जाते हैं, क्यों करते हैं, और सूरज जो है वो पहाड़ियों के पीछे में कैसे डूब, क्यों डूब जाता है, और फूल वो क्यों मर जाते हैं। तो ये सारे बहुत सारे जो है उनमें सवाल जो है उठते हैं और वो जानना चाहता है, इसे जानने की कोशिश करता है वो। तो इनमें से बहुत सवाल ऐसे हैं जो कि बहुत हार्ड नहीं हैं, अगर हम इसका अगर आंसर देना चाहें तो हम आसानी से दे सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं इसकी, इसका आंसर देने की। तो अभी तक क्यों का किसी ने पता नहीं लगा पाया है, क्यों का रीज़न किसी ने नहीं जान पाया है। तो ये आपका हो गया summary. तो चलिए अब हम लोग न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। तो देखिए क्यूरियस, क्यूरियस मीन्स होता है जिज्ञासु, जिसे जानने की बहुत इच्छा होती है। और लीड, लीड मीन्स सीसा, Marble मीन्स संगमरमर, और Sink, Sink मीन्स क्या होता है, डूबना। Reason, Reason मीन्स कारण। तो ये आपका न्यू वर्ड्स हो गया। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन आंसर्स बना लेते हैं। तो इसमें देखिए क्या है फर्स्ट में कि name a few things that sink. तो आपको कुछ चीज़ों का नाम बताना है जो कि, जो कि डूब जाते हैं। तो क्या होगा, स्टोन, ब्रिस्क, ब्रिक्स, उसके बाद देखिए Marble, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि पानी में डूब जाती है, तो उसका नाम आपको लिखना है। आप कुछ और नाम भी लिख सकते हैं जैसे जो पानी में डूब जाती है। और उसके बाद है list three questions that the little boy asks. तो आपको देखिए तीन क्वेश्चंस ऐसे आपको बताना है जो कि लिटिल बॉय जो छोटे लड़-, छोटा लड़का था वो पूछता है। तो कौन-कौन सा क्वेश्चन है, जैसे कि why we eat and drink, ये क्वेश्चन करता है। उसके बाद है why sinks the sun behind the hills, why the flowers die, तो ये सारे क्वेश्चन पूछता है। और उसके बाद है कि what sort of a boy is described in the poem. तो इसमें देखिए किस, अ, बच्चे, ए, किसके बारे में यहाँ पे बातें की गई है इस poem में।
तो देखिए इसमें क्या बताया गया है कि इस पोम में कि ये लड़का कैसा है, तो क्या बताया गया है, वो क्यूरियस है। तो क्यूरियस के बारे में बातें की गई है, तो ये लिख देंगे। और उसके बाद है यहाँ पे कि Ram is a curious little boy. Ram जो है वो क्यूरियस लिटिल बॉय है, यानी कि जिज्ञासु लड़का है छोटा सा। He is always asking questions, वो हमेशा क्वेश्चंस करता रहता है, पूछता रहता है। One day he came home, एक दिन वो घर आया and asked his grandfather questions like, और उसने अपने ग्रैंडफादर, अपने दादाजी से क्वेश्चंस किया, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है नीचे कि why can't we look at the sun during a solar eclipse. तो इसमें देखिए ये पूछा जा रहा है कि सोलर, अ, जो, अ, सूर्य ग्रहण होता है, जब ग्रहण लगता है उस दौरान हम लोग सूर्य को क्यों नहीं देख पाते हैं। तो क्या हो जाएगा, आप अपने दादाजी से पूछिए। ऐसे तो इसमें जो है बहुत हार्मफुल रे निकलता है उस दौरान जब सूर्य ग्रहण लगता है, तो इसलिए हम लोग नहीं देख पाते हैं। और देखिए सेकंड क्वेश्चन है कि why can't we touch the sun, तो हम लोग सन को क्यों नहीं टच कर पाते हैं, कर सकते हैं। तो सन को, सन हम लोगों से बहुत ज़्यादा दूर है और वो बहुत गर्म है, इसलिए टच नहीं कर पाएंगे। और देखिए why can't we go out to play in the dark, हम लोग डार्क यानी कि अंधेरे में हम लोग क्यों नहीं बाहर जा पाते हैं, क्यों नहीं खेल पाते हैं बाहर जाके। तो क्योंकि अंधेरे में कैसे खेलेंगे, अंधेरे में नहीं खेल पाएंगे। तो ये जो है आप अपने दादाजी से पूछ सकते हैं। और उसके बाद देखिए आगे है कि fill in the blanks with words from the poem which rhyme with the coloured words in the sentences. तो देखिए इसमें राइमिंग वर्ड जो है आपको इसमें लिखना है। तो जो कलर्ड है, जो कलर किया गया है उस, उसका आपको राइमिंग वर्ड लिखना है। तो why, why is the dash so high, तो why का क्या हो जाएगा, राइमिंग स्काई, तो यहाँ पे स्काई लिखेंगे। उसके बाद है do you know the colour of snow, no है तो नो का स्नो हो जाएगा। और उसके बाद है have you found who made the mound, तो फाउंड का माउंड। उसके बाद put the glass in the sink after you finish your drink, तो सिंक का ड्रिंक हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे देखिए the spellings of these words are jumbled, put them right and make sentences of your own. तो यहाँ पे देखिए आपको मेक सेंटेंसेस बनाना है।
तो देखिए यहाँ पे जम्बल्ड क्या है, यहाँ पे देखिए उल्टा पुल्टा करके दिया गया है, तो यहाँ सही करके लिखना है। जम्बल्ड नो हो गया, तो नो का अब नेक्स्ट सेंटेंस क्या बनेगा, do you know the meaning of this sentence, तो ये बन जाएगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए क्या हो जाता है, ये है नीचे, इसका क्या हो गया, स्विम, तो can you swim in river. उसके बाद ये है तो इसका lid, this lid is fully clean. और यहाँ पे है तो इसका Marble हो गया, this marble is very colourful. और यहाँ पे hills, this is very long range of hills, तो ये बना लेंगे। तो अब देखिए अगला क्या है यहाँ पे, डिस्कस एंड राइट। तो यहाँ क्या दिया गया है देखिए, why do cats and dogs fight. तो dogs, cats and dogs fight क्यों करते हैं, तो इसके बारे में आपको लिखना है। तो क्यों फाइट करते हैं, क्योंकि दोनों एक दूसरे को ताकतवर समझते हैं, इसलिए दोनों फाइट करते हैं, और दोनों अलग-अलग प्रजाति के होते हैं इसलिए। और आप इसे अपने से बड़े जो हैं उनसे पूछ के आप इसके बारे में लिख सकते हैं। और देखिए कि why do we walk across the road not run. तो हम लोग जब रोड पार करते हैं, जब रोड क्रॉस करते हैं, तो उस समय हम लोग चलते क्यों हैं, दौड़ते क्यों नहीं हैं। तो क्योंकि जब हम लोग रोड क्रॉस करते हैं तो उस समय हम लोग चलते हैं, और चलते हैं इसलिए क्योंकि जो भी गाड़ी इधर उधर से आती जाती है तो वो हम लोगों को आराम से देख सके और वो गाड़ी रोक सके, आराम से हम लोग रोड पार कर जाएं। तो ये हो जाएगा। और उसके बाद है कि why do people like ice cream. तो लोग जो हैं वो आइसक्रीम क्यों लाइक करते हैं, तो क्योंकि आइसक्रीम मीठा होता है और बहुत टेस्टी होता है खाने में, और गर्मी के दिनों में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ये ठंडक पहुंचाता है, तो बहुत ज़्यादा लोग आइसक्रीम खाते हैं। तो ये हो जाएगा। तो इस तरह से लिखेंगे। और उसके बाद है write down at least two questions using why. तो आपको नीचे जो है आपको दो क्वेश्चंस लिखने हैं जो कि why से स्टार्ट होते हों। तो देखिए क्या है कि why are you calling me, और दूसरा क्या है why you have come here. तो इस तरह से इसे हम लिख लेंगे। तो आपका ये chapter कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अगर आपको अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और बच्चों, अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम होता है तो आप मुझसे बिल्कुल कमेंट के द्वारा बिल्कुल ही पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.